जैसे जैसे गर्मी अपने शबाब पर आने लगी है वैसे ही लोगों का रुख पेपदार्थू की और बढ़ रहा है लेकिन मार्किट में निम्बू के भाव बढ़ने से अब आम लोगों का निम्बू पानी पीना भी मुश्किल हो गया है बात रादोर की ही करें तो यहां निम्बू 120 रुपे प्रती किलो के भाव पर बिक रहा है सानिय दुकानदारों का कहना है कि इस समय निम्बू की क्वाल्टी अच्छी ना होने और भाव ज्यादा होने से इसकी बिक्री भी प्रभावित हो रही है अब आम आदमी को निम्बू पानी पीना भी मुश्किल होने से अब आम आदमी को निम्बू पानी पीना भी मुश्किल हो गया है ऐसे में सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए अगर डॉक्टर को माने और अपनी जेब को देखे तो निम्बू पानी पीना आम आदमी बहुत बहुत दूर सूरज की तपिश बढ़ने से दोपहर को सड़के सूनी तो बाजारों में रोनक गायब होने लगी है ऐसे में गर्मी में प्यास से लोग अपना गला तर करने के लिए पेपदार्थों का सेवन कर रहे हैं चिकित्सक भी लोगों से लू और गर्मी से बचाव के लिए पेपदार्थों के सेवन की सला दे रहे हैं लेकिन मार्किट में निम्बू के भाव ने लोगों की परिशानी को बड़ा रखा है वैदिक ज्यान आश्रम के संस्थापक स्वामी सजिदानन सरस्वती के पंतालिसमे सन्यास उत्सव पर राश्ट स्तरिये वैदिक वंदन सम्मेलन का आयोजन किया गया सम्मेलन में आचारे धर्मेंद्र शास्त्री द्वारा यग भ्रम्मा के रूप में वैदिक मंतरोचारन के साथ सामूहिक यग संपन कराया गया केंद्रिये आरे युवक परिशद के हरियाना प्रांतिय प्रवक्ता एवं जिला अध्यक्ष डाक्टर सोरफ आर्या ने बताया कि सम्मेलन में केंद्रिये आरे युवक परिशद यमना नगर द्वारा विबिन शेत्रों में उत्कृष्ट योगदान एवं सेवा कारियों ह दस महान वी भूतियों को सम्मान पत्र उपहार वा अंगवस्त्र भेंट कर सम्मानित किया गया। झाल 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 झाल